Hello everybody, so let's discuss the question, critically analyze the poem Revolving Days by David Malouf. So इस क्वेश्चन को कुछ स्ट्रक्चर में हम डिवाइड करेंगे ताकि कोई भी एक क्वेश्चन का आंसर लिखने से पहले हमें देखना पड़ता है कि एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर अगर वो क्वेश्चन का आंसर फॉलो करता है तो वो आंसर बहुत ही अच्छा होता है। सो, यहाँ पर क्वेश्चन है क्रिटिकली एनालिसिस। सो उसके लिए सबसे पहले हम बढ़िया से इंट्रोडक्शन देंगे। इंट्रोडक्शन में हम वो सारी चीज़ें बताएंगे जो चीज़ हम क्वेश्चन आंसर में लिखने वाले हैं। उसके बाद वो होगा एक पैराग्राफ, दूसरे पैराग्राफ में हम लिखेंगे उसके अब क्रिटिकली एनालिसिस की बात की गई है तो हमें थीम्स के ऊपर इंपॉर्टेंस देना होगा, तो हम थीम्स के बारे में लिखेंगे। उसके बाद जो लिटरेरी डिवाइसेस है जो पोएम में यूज़ किए गए हैं, जो कि पोएम को और अच्छा बनाती है, उसके बारे में बात करेंगे। और जो कि एक कोई स्पेशल स्ट्रक्चर कोई चीज़ फॉलो करती है वो पोएम, तो उसके बारे में बात करेंगे, अपना एक ओपिनियन देंगे, एक, एक बढ़िया सा कंक्लूजन देंगे। Okay, let's start.